नमस्कार, News Point में आपका स्वागत है। मैं हूं राजीव और हमारे साथ जुड़े हुए हैं वरिष्ठ पत्रकार मुकेश कुमार। मुकेश जी, आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
तो खून जमा देने वाला लद्दाख का ठंडा इलाका मुकेश जी इस वक्त भारतीय राजनीति का सबसे गर्म मुद्दा बना हुआ है और सरकार समर्थकों का खून खौला रहा है। ये समझना कठिन है कि सरकार समर्थक जो हैं उनका खून किस बात से अधिक खौल रहा है, 20 जवानों की शहादत पर या इस शहादत की वजह से जो बवाल मचा हुआ है उस पर, जो सवाल उठ रहे हैं उस पर। दरअसल मई की शुरुआत से खबरें आ रही थीं मुकेश जी कि लद्दाख की गलवान घाटी में भारतीय और चीनी सेनाएं आमने सामने हैं। माहौल शांत करने के लिए दोनों देशों के सैन्य अधिकारियों के बीच कई दौर की वार्ताएं हुईं। रक्षा मंत्री के साथ विदेश मंत्री ने भी मोर्चा संभाला, लेकिन 15 और 16 जून की दरमियानी रात जिस तरह दोनों देशों की सेनाएं जो हैं वो आपस में भिड़ गई और हिंसक झड़प हुआ, उसके बाद सरकार की नीतियों और फैसलों पर सवाल उठने लगे। इस संघर्ष में बिहार रेजिमेंट के जवानों ने शहादत देकर सीमा की सुरक्षा की, लेकिन अब इस सर्वोच्च बलिदान पर जिस तरह की घटिया राजनीति हो रही है उसे देखकर दुख होता है। दो दिन पहले प्रधानमंत्री narendra modi के हवाले से समाचार एजेंसी एएनआई ने एक ट्वीट किया जिसमें प्रधानमंत्री ने शहीदों को नमन करते हुए बिहार रेजिमेंट की वीरता का जिक्र किया था और कहा था कि आज हर बिहारी को इस पर गर्व होना चाहिए। मुकेश जी, इस तरह की बातों से लगता है कि मानो हमने अपनी सेना को एक देश से अधिक अलग-अलग राज्यों की सेना बना दिया है। बिहार रेजिमेंट भारतीय सेना का ही एक दल है, जैसे पंजाब रेजिमेंट, मद्रास रेजिमेंट या मराठा लाइट इन्फेंट्री या 11 गोरखा राइफल्स हैं जैसे। और ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसी प्रांत या समुदाय विशेष के नाम पर गठित रेजिमेंट में केवल उससे संबंधित लोग ही, यानी कि उस प्रांत या समुदाय से संबंधित लोग ही उस शामिल होते होंगे। जैसे बिहार रेजिमेंट में सिख भी हो सकते हैं या बिहार के सैनिक किसी और रेजिमेंट भी, में भी हो सकते हैं। बिहार रेजिमेंट समेत इन तमाम सैन्य टुकड़ियों की वीरता जो है वो संदेह से परे है, लेकिन उनकी वीरता को किसी प्रांत तक सीमित करना उसका ही, उस रेजिमेंट का ही, उन सैनिकों का ही अपमान करना होगा। दरअसल बिहार में जल्द ही चुनाव होने हैं, विधानसभा चुनाव है, हम सब जानते हैं, लेकिन आ, शायद ऐसा लगता है कि इसका फायदा लेने के लिए बिहार रेजिमेंट के वीर सैनिकों पर हर एक बिहारी को गर्व होने की बात प्रधानमंत्री ने कही है। मगर सच तो ये है कि उनकी शहादत पूरे देश के लिए मायने रखती है। क्या कहेंगे इस तरह के मुकेश जी, इस तरह की घटिया राजनीति पर, ये टोटल जो बात है, जो मामला है, उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, ये इसका पूरा एक थ्योरेटिकल आधार है। ये जो फर्जी राष्ट्रवाद है, अंध राष्ट्रवाद है, वो हमेशा सैन्यवाद को भुनाने की कोशिश करता है। यानी सेना जो है उसको वो राष्ट्रवाद का हिस्सा मानती है। लोकतांत्रिक देश में ऐसा होता नहीं है। लोकतंत्र संविधान आधारित हमारा जो लोकतंत्र है उसमें सेना एक स्वतंत्र और निष्पक्ष इकाई है। वो किसी राजनीतिक दल और न ही सरकार का हिस्सा है। वो ये जो राष्ट्रवादी हैं उसको वो गाल घालमेल कर देते हैं और ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि सेना हमारे साथ है, हम हम ही हम ही हैं जो सेना के बारे में सबसे बेहतर ढंग से सोचते हैं, हम ही हैं जो सैनिकों का सम्मान करना जानते हैं और बाकी जितने लोग हैं वो सैनिकों पर शक करते हैं, सैनिकों पर का सम्मान नहीं करते हैं, सेना के बारे में सोचते नहीं है, जबकि ये सच नहीं है। तो ये चुनाव इस्तेमाल, राजनीति में इस्तेमाल राष्ट्रवाद की जो पूरी स्ट्रेटजी है, पूरी रणनीति है, उसका हिस्सा है। और आप इसी चुनाव में नहीं, बिहार में चुनाव है इसलिए नहीं, आप देखिए कि जब जब इस तरह के हालात बने हैं राजनीतिक दलों ने, और जब पुलवामा का जो मामला हुआ था, आप जानते ही उसके बाद किस तरह से पूरे सेना के मामले को, पूरे पाकिस्तान के साथ जो भिड़ंत हुई, जो एयर स्ट्राइक हुआ, वो पूरा भुनाया गया। और पूरा पिछला इलेक्शन हम जानते हैं कि उसके नतीजे कुछ और होते अगर पुलवामा और बालाकोट ना होते तो। तो ये पूरा एक स्ट्रेटजी के तहत इस पूरे मुद्दे को एक बहुत ही निर्लज्जता के साथ भुनाने की कोशिश है जो पहले भी हुई है। आप देखिए कि करगिल के युद्ध के बाद भी वाजपेयी सरकार ने जल्दी चुनाव इसीलिए करवाए थे कि उन्हें लग रहा था कि करगिल का लाभ उठा लिया जाए इस चुनाव में, लेकिन नतीजा उनके खिलाफ चला गया। तो ये कोशिश, लेकिन ये लोग इतने बेवकूफ नहीं हैं कि ये इस तरह की भावनाओं में आ जाएंगे एकदम से। ये जरूर है कि इस समय थोड़ा सा माहौल उस तरह का बना हुआ है और माहौल बनाने की कोशिश हो रही है। देखिए, एक पूरा जो डैमेज कंट्रोल की एक्सरसाइज चल रही सरकार की तरफ से, क्योंकि प्रधानमंत्री ने जिस तरह का बयान दे दिया था उसके बाद सरकार बहुत सारे प्रश्नों में घिर गई है। चारों तरफ से हमले हो रहे हैं और बिल्कुल वाजिब हमले हो रहे हैं, क्योंकि उसने पूरे देश को मुश्किल में डाल दिया, चीन के सामने हमें कमजोर किया। ऐसी स्थिति में अब उससे निकलने के लिए इस तरह की रणनीति अख्तियार की जा रही कि अब इस तरह से महिमा गान करो, इस तरह से उसका गौरव गान करो कि लगे कि बीजेपी है जो सेना के बारे में, सैनिकों के बारे में बड़ी सहानुभूति के साथ, बड़े बलिदान, त्याग और इन भावनाओं के साथ सोचती है, बाकी दल उसकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। तो एक पूरी एक लाइन खींची जा रही है बहुत ही चतुराई से, लेकिन बहुत ही बेशर्मी के साथ। और ये बहुत खटिया किस्म की राजनीति है जिसमें कभी धर्म को मिलाया जाता है, कभी सेना को मिलाया जाता है। तो ये राजनीति का हिस्सा है। वैसे ये कहा जाता है कि युद्ध भी राजनीति का विस्तार होता है। तो ये जो कुछ भी सीमा पर चल रहा है, दरअसल राजनीति का ही विस्तार है। ये अपनी राजनीति को विस्तार करने के लिए ही भारत सरकार ने भी सोचा होगा कि इस तरह से गर्मी पैदा होगी तो मुझे आने वाले दिनों में बीजेपी को इसका फायदा मिला होगा। अब वो बाजी उलटती दिख रही है, इसलिए इस तरह की छटपटाहट भी है, तिलमिलाहट भी है, विपक्षी दलों पर अनावश्यक आक्रमण भी हैं। तो बहुत सारी चीजें एक साथ हो रही हैं। इसको बहुत टुकड़ों टुकड़ों में नहीं, एक पूरी जो बिग पिक्चर है उसको हमारे अगर दर्शक देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तभी ये जो छल छद्म है इस पूरी राजनीति के समझ में आएंगे।
जी जी मुकेश जी, और अगर सरकार ने समय रहते हुए हालात यानी जो सीमा पर जो हालात हैं उसकी गंभीरता को समझा होता और सही फैसले लिए होते तो शायद 20 लोगों की जान, 20 जो हमारे जवान हैं वो शहीद नहीं होते और जिस प्रकार उनकी शहादत हुई है वैसा नहीं होता। लेकिन इस सरकार को पसंद नहीं है कि कोई उस, उससे सवाल पूछे। कुछ एक टीवी चैनल्स भी सरकार से सवाल पूछने वालों पर ही दोष मढ़ रहे हैं। मानो उनकी सरकार भक्त पत्रकारिता का यही फलसफा है कि न प्रश्न पूछो न पूछने दो। पहले राहुल गांधी और सोनिया गांधी को कटघरे में खड़ा करने की कोशिश की गई और अब हम देख रहे हैं कि पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर manmohan singh पर उंगलियां उठाई जा रही हैं। दरअसल डॉक्टर manmohan singh ने मौजूदा प्रधानमंत्री narendra modi को कूटनीति और शब्दों के चयन पर नसीहत दी है। आज ही उन्होंने एक चिट्ठी लिखी। लद्दाख मामले पर उन्होंने कहा है कि आज इतिहास के एक ना, इतिहास के एक नाजुक मोड़ पर हम हैं। हमारी सरकार के निर्णय और सरकार द्वारा उठाए गए कदम तय करेंगे कि भविष्य की पीढ़ियां हमारा आकलन कैसे करें। जो देश का नेतृत्व कर रहे हैं उनके कंधों पर कर्तव्य का गहन दायित्व है। manmohan singh ने यह भी कहा है कि यही समय है जब पूरे राष्ट्र को एकजुट होना है और संगठित होकर चीनी दुस्साहस का जवाब देना है। हम सरकार को आगाह करेंगे कि भ्रामक प्रचार कभी भी कूटनीति तथा मजबूत नेतृत्व का विकल्प नहीं हो सकता। पिछलग्गू सहयोगियों के प्रचारित झूठ के आडंबर से सच्चाई को नहीं दबाया जा सकता है। प्रधानमंत्री को अपने शब्दों और ऐलानों द्वारा देश की सुरक्षा एवं सामरिक तथा भूभागीय हितों पर पड़ने वाले प्रभाव के प्रति सदैव बेहद सावधान होना चाहिए। पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर manmohan singh ने यह भी कहा है कि यह सुनिश्चित होना चाहिए कि 20 भारतीय जवानों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा, लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये जनादेश से ऐतिहासिक ऐतिहासिक विश्वासघात होगा। तो मुकेश जी, ये जो बातें हैं manmohan singh के, डॉक्टर manmohan singh पूर्व प्रधानमंत्री हैं, उनका जो ये बयान है और ऐसी कोई बात या ऐसी कोई टिप्पणी नहीं है जो उन्होंने सैनिकों का अपमान किया हो और इस टिप्पणी में कहीं ऐसा झलक रहा हो। उनकी वीरता पर सवाल उन्होंने नहीं उठाया manmohan singh ने, और लेकिन उसके बाद भी बहुत सारी बातें उन पर कही जा रही हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आपकी राय इस टिप्पणी पर क्या है।
देखिए, बहुत ही साफ है, manmohan singh का एक लंबा करियर रहा है, एक ब्यूरोक्रेट्स के तौर पर, फिर वित्त मंत्री के तौर पर, फिर प्रधानमंत्री के तौर पर, और भारतीय राजनीति में सक्रियता के लिहाज से देखें तो तकरीबन तीस साल वो इस राजनीति को बहुत अंदर से देख रहे हैं। ऐसे व्यक्ति से जो भी नसीहत मिल रही, जो भी सुझाव सलाह मिल रहे हैं, सरकार को तुरंत एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं देनी चाहिए। बल्कि मैं तो ये कह रहा हूं कि जब ये संकट था तो narendra modi को manmohan singh से मिलना चाहिए था, ऐसे लोगों से मिलकर सलाह मशवरा करना चाहिए था, क्योंकि मोदी जी को न तो अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का कोई ज्ञान है, न कूटनीति का ज्ञान है, न सेना के बारे में कोई ज्ञान है, और सरकार चलाने का जो भी तजुर्बा है उनका वो भी बहुत कम है, खासतौर से राष्ट्रीय सरकार चलाने का नेशनल लेवल पर तो वो, वो भी कम है। तो ऐसे व्यक्ति हमारे पास हैं तो उनका उपयोग करना चाहिए। अगर समझदार व्यक्ति, कोई व्यक्ति नेता होगा तो वो यही करेगा। लेकिन इस पर इस तरह से प्रतिक्रिया करना जैसी जेपी नड्डा ने की है, वो बड़ा दुखद है, मतलब गड़े मुर्दे उखाड़ना है। इस पर हम बाद में आते हैं, लेकिन मैं ये कहता हूं कि manmohan singh को ये बोलना क्यों पड़ा, manmohan singh को ये चिट्ठी क्यों लिखनी पड़ी, इस पर पहले सोचा जाना चाहिए कि एक सरदर्द में आपने एक ऐसा बयान दिया जो चीन के लिए क्लीन चिट का काम कर रहा है।
जी।
क्लीन, आप देखिए कि चीन के पूरा रवैया बदल गया है, उसकी, उसमें उसकी आक्रामकता बढ़ गई है। आप देखिए कि आज राहुल गांधी ने यह भी कहा ना कि वहां पर जो चीनी मीडिया है वो प्रधानमंत्री मोदी की तारीफ क्यों कर रहा है। अरे तारीफ क्यों नहीं करेगा, आपने उसे क्लीन चिट दे दी है। आप कह रहे हो कि ना वो इधर आया, ना उसने किसी पोस्ट पर कब्जा किया, हमारी भूमि पर नहीं आया, वगैरह वगैरह, आपने सब तो क्लीन चिट दे दी थी उसको। तो वो चीन का मीडिया खुश है, चीनी सरकार खुश है और चीनी सेना खुश है कि उसने जो कुछ किया उससे उसको क्लीन चिट मिल गया। और वो हावी होने की, आज देखिए कि ग्लोबल टाइम्स में एडिटोरियल है, वो बाकायदा धमकाने वाली भाषा में, ह्यूमिलिएटिंग लैंग्वेज है उसकी हमारे हिंदुस्तान के लिए, बहुत इंसल्टिंग है कि बासठ का ख्याल याद दिला रहा है वो कि ये बासठ के को लेकर आ, आप कह रहे हो कि आप मॉडर्नाइज हो गई आपकी सेना और अब बासठ की सेना नहीं रह गई है, तो आप ये ध्यान में रखो कि चीनी सेना भी बासठ की नहीं है और आपकी इकोनॉमी के मुकाबले हमारी इकोनॉमी पाँच गुना बड़ी है। हमारे सैन्य खर्च जो हैं आपके मुकाबले तीन गुना ज़्यादा है, हमारी सेना भी तीन गुनी बड़ी। तो ये एक तरह से धमका, धमकी देने की हैसियत में चीन आ गया और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी आपने हमें कमज़ोर कर दिया प्रधानमंत्री के बयान ने। तो एक बहुत सुलझा हुआ एक सुझाव था कि आप अपनी भाषा को थोड़ा संयमित रखें, सोच समझ कर बोलें। तौर से आप अंदरून भारतीय राजनीति में कुछ भी अंट शंट बोलते रहते हैं, वो चल जाता है कई बार, लेकिन जब आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों पर इस तरह की बात करते हैं तो उसके कितने सारे रिपरकशंस हो सकते हैं, ये आपको सोचना चाहिए बोलने के पहले। तो manmohan singh ने तो आपको यही राय दी है, यही सलाह दी है। एक उम्र हो गई है उनकी, आप देखिए कि वो पचासी के आसपास हैं, इतनी उम्र में आप उनके साथ किस तरह से ट्रीट करेंगे, ये बीजेपी को ये तमीज सीखनी चाहिए और सरकार को ये सीखनी चाहिए। लेकिन क्या कहा जाए कि उन्होंने राजनीतिक जो नैतिकता है, जो शालीनता है, उसको बहुत नीचे ले आए हैं।
जी जी बिल्कुल, लेकिन एक विपक्षी दल के नेता द्वारा दी गई, यानी manmohan singh के द्वारा दी गई ये जो नसीहत है वो भाजपा को इतनी नागवार गुजरी मुकेश जी कि सीधे भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सरकार पर आ, की गई जो टिप्पणी उनकी थी उसका जवाब दिया है। जबकि उन्होंने टिप्पणी सरकार पर की थी, उन्होंने टिप्पणी जो है प्रधानमंत्री पे की थी और हम सब जानते हैं कि प्रधानमंत्री दलगत राजनीति से ऊपर होता है, वो देश का प्रधानमंत्री होता है। लेकिन जेपी नड्डा जो भाजपा के अध्यक्ष हैं, उन्होंने ट्वीट करके इसका जवाब दिया है और उन्होंने जो, उन्होंने जो ट्वीट किया है वो सुनिए। उन्होंने ट्वीट किया है कि डॉक्टर, डियर डॉक्टर सिंह और कांग्रेस पार्टी बार बार हमारी सेनाओं के वीरता पर सवाल उठाते हुए उनका अपमान करना बंद कर दें। ऐसा ही आपने एयर स्ट्राइक और सर्जिकल स्ट्राइक के समय भी किया था। कृपया ऐसे वक्त में राष्ट्रीय एकता का मतलब समझें। अभी भी सुधार करने के लिए बहुत देर नहीं हुई है। नड्डा ने यह भी कहा कि डॉक्टर manmohan singh उसी पार्टी से हैं जिसने भारत के 43,000 किलोमीटर, हालाँकि उन्होंने गलती की है, 43,000 वर्ग किलोमीटर बोलना चाहिए था, 43,000 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को चीन को दे दिया था। तो मुकेश जी, अब जेपी नड्डा के बयान पर आप क्या कहेंगे? ये पूरा का पूरा जो मसला है, अभी हम लोग उनका बयान भी उस पर एक समीक्षा आपकी रही, लेकिन जेपी नड्डा जिसके बारे में आप बोल भी रहे थे कि उस पर चर्चा करेंगे, ये जो बयान है बौखलाहट है, इस पर आप क्या कहेंगे?
ये बहुत हल्के स्तर का गैर जिम्मेदाराना बयान है, क्योंकि इस तरह की भाषा में आप manmohan singh जी जैसे व्यक्ति के साथ संवाद नहीं कर सकते हैं। आपको अगर कुछ चीज अटपटी लग रही थी, आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे तो आप ये कह सकते थे कि मनमोहन जी, हम आपकी बातचीत से सहमत नहीं है, आपके आरोपों से सहमत नहीं है, माफ कीजिएगा, हम, हमारी सरकार ठीक काम कर रही है। लेकिन जो मैंने कहा ना, ये सरकार बौखलाई हुई है, क्योंकि जिस तरह से ये पूरा मामला उठ खड़ा हुआ है, सरकार को जितना डैमेज हुआ है प्रधानमंत्री के बयान से, उसका आप देखिए कि ये ये नतीजा है कि हर स्तर पर अब डैमेज कंट्रोल की कोशिशें की जा रही हैं और लेकिन संभल नहीं रहा है मामला, क्योंकि जो कुछ भी ये सरकार करती है उस पर सवाल खड़े हो जाते हैं। राजनाथ सिंह ने आज कुछ कहा कि सुरक्षा बलों को पूरी आजादी दे दी गई है कि अब आप खुलकर, अरे भाई छह साल से आप खुली आजादी नहीं दे रहे थे क्या? छत्तीस बार आप ये कह चुके होंगे हमारी सेना को खुली आजादी हमेशा से रही है, क्या आप खुली आजादी दोगी दोगे? फिर इसी इसी जो बयान रक्षा मंत्री ने दिया उसका चीन ने दूसरे ढंग से इंटरप्रिटेशन किया कि आप जो पुराने करार हैं उनको तोड़कर आगे जाने की बात कर रहे हो, इसके बड़े बुरे परिणाम निकल सकते हैं। तो ये अब रक्षा मंत्री की तरफ से भी एक ये चूक हुई है। तो हर स्तर पर विदेश मंत्रालय चूक कर चुका है, हर स्तर पर आप देखिए लगातार चूक पर चूक हो रही है और थोड़ी भी समझदारी नहीं कि जरा शांत रह के ठंडे दिमाग से सोचें कि इस समय हमें किस तरह से रिएक्ट करना है, आ, किसको रिएक्ट करना है, क्या बात कहनी है और क्या छोड़ देना है। बहुत ही संवेदनशील मसला है। कोई भी बयान आपका युद्ध की तरफ हमें ले जा सकता है, हमें युद्ध नहीं लड़ना है। सैनिकों का सम्मान अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है, जो बलिदान उन्होंने दिया है उसके बारे में कोई दो मत हो ही नहीं सकता। उनके त्याग को, उनके समर्पण को ये देश याद करता है, उसका सम्मान करता है। सीमा की सुरक्षा के लिए वो जो भी करते हैं वो उसके लिए, उसके लिए सम्मान कभी कम हो ही नहीं सकता है। और ना manmohan singh तो इस बारे में सोच भी नहीं सकते, इस तरह से कह भी नहीं सकते।
जी।
लेकिन जेपी नड्डा दरअसल कर ये रहे हैं कि जो भी खड़ा होता है प्रश्न करने को, को लेकर उंगली उठाता है, उस पर उसको तुरंत कहना चाहिए कि उस पर हावी होने की कोशिश करते हैं ताकि उसके मैसेज को उस ढंग से रिसीव ना कर लें लोग, क्योंकि जनमत बदल रहा है। इस, इसकी वजह से, इस घटना की वजह से लोगों को अब ये लगने लगा कि ये सरकार कैपेबल है कि नहीं है, सक्षम है कि नहीं सरकार चलाने में, ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को हैंडल करने में सक्षम है कि नहीं, चीन से निपटने में सक्षम है कि नहीं। क्योंकि कहती तो कुछ है, छप्पन इंच की छाती की बात करती है, घर में घुस के मारने की, सबक सिखाने की बात करती है, जब मौके आते हैं ये सब करने के तो दुबक जाती है और इस तरह के बयान देती है कि भारत और भी कमजोर स्थिति में आ जाता है। तो ये पूरी दुनिया देख रही है, हिंदुस्तान देख रहा है, लेकिन सारी चीजों को ट्रिविलाइज करना, ध्यान को दूसरी तरफ ले जाना मुख्य मुद्दों से इस तरह के बयानबाजी के जरिए यही हो रहा है। चूंकि हमारा मीडिया जो है, मेन स्ट्रीम मीडिया, गोदी मीडिया है, वो भी क्लू लेता है बीजेपी से, सरकार से, और उसके आधार पर सारी चीजें प्लान करता है। तो उनको, उनके लिए भी एक उन्होंने ये मसाला दे दिया कि आज शाम को आप manmohan singh को इस आधार पर डिमोलिश करो। तो ये एक एजेंडा सेटिंग है जो सरकार की तरफ से, बीजेपी की तरफ से हो रही है, और हमारा मीडिया उस एजेंडे पर अब काम करना शुरू कर देगा। तो एक जनमत निर्माण की और प्रोपेगेंडा की जो रणनीति होती है, ये उसका एक उदाहरण है जेपी नड्डा साहब का स्टेटमेंट।
जी, दरअसल विपक्ष का काम सरकार की कमियों की ओर ध्यान दिलाना है और डॉक्टर manmohan singh ने वही किया। एक कांग्रेसी होने के नाते भाजपा भले उनकी बात न सुने, लेकिन एक ज्ञानी और अनुभवी शख्स होने के नाते उनकी दी गई राय पर विचार अवश्य करना चाहिए, जैसा मुकेश जी ने भी कहा। लेकिन भाजपा ने सिर्फ गड़े मुर्दे उखाड़ कर जतला दिया है कि जब कभी उस पर उंगली उठेगी तो वो वर्तमान की बात छोड़कर, अभी की बात छोड़कर इतिहास की गलतियों में देश को भटकाने ले जाएगी। लेकिन इस वक्त सवाल कांग्रेस की टिप्पणियों और भाजपा के अहंकार से ज्यादा देश की सुरक्षा का है, जिसकी पूरी जिम्मेदारी केंद्र सरकार पर है, Modi Sarkar पर है और उसे निभाने का दायित्व भी उसका ही है। तो आज इस news point में बस इतना ही। मुकेश जी, आपने चर्चा के लिए वक्त निकाला, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, आपने बहुत ही ध्यान से इस गंभीर चर्चा को सुना, उसके लिए आप सभी को तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। और जुड़े रहिए हमारे साथ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे शेयर करना ना भूलिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए हमारे चैनल को। जिन सभी साथियों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, ज़रा सब्सक्राइब बटन दबा करके सब्सक्राइब कर लीजिए और देखते रहिए db live, जुड़े रहिए हमारे साथ। नमस्कार।